जब मां ने नीलकंठ धाम में जलाभिषेक करने की इच्छा जताई तो लड़की ने अपनी मां की आज्ञा को पूरी करने का फैसला लिया। फिर क्या था, लड़की ने साइकिल खड़ी की और अपनी मां को पीछे बैठाकर करीब 80 किलोमीटर दूर नीलकंठ धाम आ पहुंची। कांवड़ यात्रा के बीच रविवार को धाम में जलाभिषेक करने के बाद वापस लौट रही खुशी और उसकी मां सुषमा देवी साइकिल पर दिखाई दिए। संवाद न्यूज एजेंसी की एक रिपोर्ट के अनुसार टीम ने जब साइकिल रोककर उन्हें पूछा तो रुड़की निवासी सुषमा देवी ने बताया कि उनकी इच्छा थी कि वह नीलकंठ धाम में जलाभिषेक के लिए जाएगी। उनकी चौदह वर्षीय बेटी खुशी ने उनकी इच्छा को पूरी करने के लिए उन्हें साइकिल पर बैठाकर नीलकंठ धाम आ पहुंचे। बाईस जुलाई को वह घर से निकलकर नीलकंठ धाम के लिए निकले थे। तेईस जुलाई शाम लक्ष्मण झूला पहुंचे। चौबीस जुलाई को सुबह नीलकंठ में भगवान शिव का जलाभिषेक करने के बाद अब वापस रुड़की की ओर रवाना हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनकी बेटी भी उनके लिए किसी श्रवण कुमार से कम नहीं है। वहीं kanwar yatra को महज दो दिन का समय शेष रह गया है। छब्बीस जुलाई को यात्रा का अंतिम दिन है। जैसे जैसे जलाभिषेक का दिन कम हो रहा है, वैसे ही नीलकंठ धाम में शिव भक्तों का सैलाब उमड़ रहा है। रविवार को नीलकंठ मंदिर में तीन लाख श्रद्धालुओं ने भगवान शिव का जलाभिषेक किया था। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।